सरकार का एक नारा है, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, और वहीं पर दूसरी तरफ एक तस्वीर जो है वो निकलकर सामने आती है। तस्वीर की हमने बात की है, आपको याद होगा बीते दिन Aanganwadi workers की बात करें जो लगातार अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रही थी और उन्हीं पर आ, लाठी चार्ज की जाती है, धक्का मुक्की की जाती है और उन्हें गिरफ्तार किया जाता है। एक तरफ एक अलग तस्वीर जो है वो सरकार दिखाती है और दूसरी तरफ दूसरी तस्वीर जो है वो निकलकर सामने आती है। इसी विषय में बातचीत करने के लिए हमारे साथ Gagan Pratap जी हैं, इन्हीं से बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद शिल्पा।
सबसे पहले सर मैं यही पूछना चाहूंगी कि जिस तरीके से सरकार का नारा है बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, तो एक तरफ ये निकलकर सामने आता है और दूसरी तरफ दूसरी तस्वीर जो है वो निकलकर सामने आती है, तो इसको कैसे लेते हैं आप?
बीजेपी की कथनी और करनी में फ़र्क है, वन लाइन आंसर है, मिसमैच है कथनी और करनी में, तो सामने आ गया है। देखिए, Aanganwadi workers और आंगनवाड़ी हेल्पर्स हज़ारों की तादाद में jammu kashmir में काम रही हैं, काम कर रही हैं डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर में। और इसमें एक स्कीम है आईसीडीएस, जिसे बोलते हैं इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, उसके तहत ये लोग काम कर रहे हैं। और इनका जो मेन उद्देश्य है वो ये है कि जितने भी गांव के छोटे-छोटे बच्चे, वहाँ की किशोरियाँ, गर्भवती महिलाएं, उनकी शिक्षा, उनका पोषण, उनका टीकाकरण और स्वास्थ्य संबंधी सेवाएं देना, और काफ़ी सालों से दे भी रहे हैं। लेकिन सरकार को देने के लिए इनके पास वेतन नहीं है सरकार के पास। और आंगनवाड़ी वर्कर जो है प्रति माह लेती हैं इक्यावन सौ रुपया, आंगनवाड़ी हेल्पर लेता है पच्चीस सौ पचास रुपये प्रति माह। क्या इस तनख्वाह से किसी महिला का घर चल सकता है? मैं ये सवाल आपके चैनल से इस मोदी सरकार को पूछना चाहता हूँ, भाजपा सरकार को पूछना चाहता हूँ। आपने तो कहा था कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, पर जो इनकी जो व्यथा बनी हुई है उसे तो आपके स्लोगन की धज्जियां उड़ा दी हैं। Your slogan has been blown to smithereens, crash to the ground now. और परसों हमने देखा कि आंगनवाड़ी वर्कर्स और हेल्पर्स प्रेस क्लब में प्रोटेस्ट कर रहे थे अपनी डिमांड्स को लेकर, और इन पे डंडे बरसाए गए, इनको अंदर किया गया, इलीगली डिटेन किया गया और शाम पूरा दिन अंदर रख के शाम को छोड़ा गया। और कितनी दूर से ये लोग आए थे, इनको ये ऐसी रिपोर्ट्स आई कि घर जाना जो है दुश्वार हो गया था। ये मांग कर रहे हैं कि इनका वेतन रिवाइज हो, उनकी वेजेस रिवाइज हो। और मैं बताना चाहूँगा, आंगनवाड़ी वर्कर्स की जो इक्यावन सौ रुपये प्रति माह ले रही हैं, उसमें से इनके दो शेयर होते हैं, इसमें सेंटर और स्टेट शेयर। सेंटर शेयर जो है पैंतालीस सौ रुपये है और स्टेट शेयर छः सौ रुपये है। उसी तरह से जो आंगनवाड़ी वर्कर है उन, उस, उनकी तनख्वाह है पच्चीस सौ पचास रुपया, जिसमें से बाईस सौ पचास रुपया सेंटर शेयर है और तीन सौ रुपया जो है वो स्टेट शेयर है।
लगभग आठ नौ महीने से उनकी तनख्वाह जो है वो भी बंद पड़ी हुई है।
बिल्कुल, देखिए, आ, बाकी स्टेट्सों में दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस हजार रुपये इनको मिल रहा है, पर यहाँ पर इक्यावन सौ और पच्चीस सौ पचास रुपया, मुझे बताइए। और दूसरी इनकी डिमांड ये है कि अप्रैल दो हजार बाईस से इनकी तनख्वाह बंद है, आठ महीने हो गए हैं। और कुछ एरियाज हैं इनके, जब सेंट्रल रेट रिवाइज हुए थे दो हज़ार अठारह उन्नीस के कुछ एरियाज हैं वो इनको भी नहीं मिले अभी। तो आप देखिए ना, जो महिलाएं ग्राम का ग्रामीण समाज बना रही हैं, राष्ट्र का निर्माण कर रही हैं, उनके साथ क्या बदसलूकी हो रही है इस मोदी राज में, इस भाजपा के राज में। युवाओं सड़क पर, सड़कों पर है, महिलाएं सड़कों पर है, व्यापारी सड़कों पर है, किसान सड़कों पर है, हर वर्ग हर माशरा जो है सड़कों पर है। तो किस किस्म का निजाम चला रहे हैं?
यानी कि jammu kashmir में वो दिन आ गया है कि अपना हक मांगने के लिए सड़कों पर उतरना है, लेकिन लाठी चार्ज भी खा-, लाठी जो है वो जरूर खानी है।
हाँ, बिल्कुल, देखिए भाजपा तो सत्ता में बैठ गई है, लोगों को सड़कों पर बिठा गई है।
वो लोग सत्ता पे बैठ गए हैं लोगों से वोट लेके, लेकिन अब अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता। हर वर्ग सड़कों पे आ गया है। कौन लेगा इनकी व्यथा का संज्ञान, मुझे बताइए आप। और जब ये महिलाएं अपना हक और हुकूक मानती हैं, इनको आप डंडे बरसाते हो, जेलों में डालते हो। हमें याद है दो तीन साल पहले भी इन्होंने एक सेक्रेट मार्च किया था और उसमें ऐसी रिपोर्ट्स आई कि इनके ऊपर डंडे बरसाए गए, उसमें गर्भवती महिलाएं भी थी। ये हाल है भाजपा की सरकार में। आप कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, जो सही मायने में बेटी बचा रही है, बेटी पढ़ा रही हैं, उनके साथ ये दुर्व्यवहार, आपकी कथनी और करनी का फर्क अब लोगों के सामने आ गया है। और आम आदमी पार्टी इन सारी महिलाओं के साथ है, इन सब युवाओं के साथ है, जितने भी under employed under employed youth और विमेन फोक है, इनके साथ है और इनके संघर्ष में इनके साथ है। जब तक इनको अपने हक और हुकूक नहीं मिल जाते हैं, जब तक इनका संघर्ष पाए तकमील तक नहीं पहुंच जाता, हम इनके साथ खड़े रहेंगे।
एक तरफ ऐसी तस्वीर निकलकर सामने आती है और दूसरी तरफ बात करें, सरकार कहती है कि जम्मू कश्मीर जो है वो बदला है, नया जम्मू कश्मीर जो है वो आया है, तो उसको किस तरीके से लेते
बहुत बिल्कुल बदला, सही कह रही सरकार, दाद देनी चाहिए, ताली मारनी चाहिए। पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के उन्नीस के बाद 200 साल पुराना राज्य, एकमात्र डोगरा राज्य यूटी में तब्दील हो गया। नया जम्मू कश्मीर बनाया इन्होंने, डिमोशन हो गई ना। उसके बाद हर वर्ग सड़क पर बिठा दिया आपने, युवा को अपनी सड़कों पे बिठाया, हाँ, जिसमें आपके डेली वेजर्स हैं, आपके आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं, आशा वर्कर्स हैं, C I S F B S F के एस्पिरेंट्स हैं, उसके बाद आपकी समग्रा के टीचर्स हैं, कंट्रैक्चुअल टीचर्स लेक्चरर्स हैं, उसके बाद एन एच एम के एम्प्लॉयज़ हैं। लिस्ट तो बहुत लंबी है, किस किस के नाम लें हम, एन वाई सीज हैं, एन वाई वीज हैं, ये सब आपने सड़कों पर बिठा दिए। व्यापारियों और किसानों को भी आपने सड़कों पर बिठा दिया। त्राही त्राही मची हुई है, त्राही त्राही मची हुई है। और आप यहाँ कह रहे हैं जम्मू कश्मीर बदल रहा है, जम्मू कश्मीर स्वर्णिम दौर से गुजर रहा है। बेड़ा गर्क कर दिया आपने जम्मू कश्मीर का, टोटली बेड़ा गर्क कर दिया। Corruption number one, unemployment number one है यहाँ पर, और माफिया पनप रहा है, land mafia, mining mafia, liquor mafia, recruitment mafia,
corruption को लेकर क्या कहेंगे? क्योंकि करप्शन जो है वो, भ्रष्टाचार जो है वो कहीं ना कहीं तस्वीरें जो है उनकी भी निकल कर सामने आती है, कहीं सामने आता है कि यहाँ पर जो है वो घोटाला किया गया, यहाँ पर जो है वो भ्रष्टाचार किया गया, तो करप्शन को किस नजरिए से लेते हैं?
सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। 2020-21 की एक रिपोर्ट आई कैग की। कैग कहता है C A G, control control controller auditor general of India, उनकी रिपोर्ट ये कहती है कि 2020-21 में दस हज़ार करोड़ रुपए का घोटाला हुआ है जम्मू कश्मीर के अंदर। इतने इस अमाउंट का अभी तक यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट सरकार नहीं दे पाई है सीएजी को। वो कहाँ गया पैसा? आपके केंद्र से मंत्री जम्मू कश्मीर में आते हैं, उनके लिए करोड़ों रुपए आपके पास, बैक टू विलेज प्रोग्राम्स के लिए करोड़ों रुपए है ब्यूरोक्रेट्स के लिए। फिर आपके प्रधानमंत्री रैली करेंगे, करोड़ों रुपया है, जमीन भी है, पैसे भी हैं। होम मिनिस्टर साहब आते हैं, करोड़ों रुपया है, पैसे भी हैं, जमीन भी है उनके लिए, सब कुछ कर लो। लोगों को खाली गांव के गांव खाली करा दिए जाते हैं और रैली करवा दी जाती है।
गरीब की आवाज कब सुनेंगे?
गरीब की आवाज सुनती नहीं, सुनाई सुन, सुनी नहीं जाती, दबाई जाती है यहाँ पर।
क्या आम आदमी पार्टी सुनेगी?
आम आदमी पार्टी है ही गरीबों की पार्टी।
आम आदमी की पार्टी है, बिल्कुल सही है। और आपके पास इन लोगों के लिए पैसे हैं, लेकिन युवाओं और महिलाओं जो अनएम्प्लॉयड यूथ है, अंडर एम्प्लॉयड यूथ है, जो महिलाएं हैं, इनके वेतन के लिए आपके पास पैसे नहीं है।
जी।
किस किस्म का निजाम बना रहे हैं? What an irony, what a tragedy. ये त्रासदा है, ये किसी त्रासदा से कम नहीं है। ये एक, एक नेचुरल कैलामिटी होती है ना, ये आर्टिफिशियल कैलामिटी है, एक आर्टिफिशियल इकोनॉमिक कैलामिटी है Jammu kashmir के ऊपर। और इसका, इस खमियाजा कौन भुगत रहा है? Jammu kashmir के लोग। तो शिल्पा बिल्कुल सही बात है, आप जैसे चैनल्स को तो ये बात ले जानी चाहिए लोगों में कि ई, ई, इसी भाजपा ने आपसे वोट लिए थे, आपसे वोट भी लिए थे, आपसे नोट भी लिए थे।
Jammu kashmir में जल्द ही इलेक्शन जो है वो आने वाली है, तो क्या लगता है कि आम आदमी पार्टी जो है वो अपना सत्ता बना पाएगी?
देखिए, इलेक्शंस का तो अता पता नहीं, Jammu kashmir को लोकतंत्र से वंचित रखा हुआ है, लेकिन जब भी इलेक्शंस होगी ना, Jammu kashmir में आम आदमी पार्टी भाजपा का सुपड़ा साफ करेगी, सुपड़ा साफ करेगी, ये मैं बताना चाहता हूं।
यानी कि सत्ता देखने को मिलेगी।
सुपड़ा साफ होगा तो अंडरस्टूड है, और सत्ता जो है ना, वो सत्ता सिर्फ सत्ता के लिए नहीं, सत्ता लोगों के काम करने के लिए होगी।
जी।
ये आम आदमी की सत्ता होगी। अगर सत्ता में आएगी आम आदमी पार्टी, वो आम आदमी की सत्ता होगी। सही मायने में डेमोक्रेसी किसे कहते हैं, लोकतंत्र किसे कहते हैं, वो हम दिखाएंगे। आपने दिल्ली में देख लिया, आपने पंजाब में देख लिया, और अब आप देख लें गुजरात में क्या हो रहा है, हिमाचल में क्या हो रहा है। लहर पे लहर चल रही है, सुनामी आ रही है आम आदमी पार्टी की, और Jammu kashmir के अंदर भी सुनामी आएगी और तख्ता पलट होगा भाजपा का।
ये सवाल हमने प्रताप जम्वाल जी से भी पूछा था, आपसे भी पूछना चाहेंगे कि क्या लगता है कि गुजरात और हिमाचल में जिस तरीके से आपने बात की है, तो क्या वहां पर आम आदमी पार्टी जो अपनी सत्ता बना पाएगी?
ये तो अब लोग बताएंगे बिल्कुल। लेकिन वहां पर जितनी भी जो कन्वेंशनल पार्टीज हैं ये डगमगा गई हैं, चाहे वो भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो, सब जो है ना उनके पैरों तले अब जमीन खिसक रही है। आप रिजल्ट देखिए,
अगर आम आदमी पार्टी सत्ता में आती है तो कहीं ना कहीं गरीब की आवाज जो है वो जरूर सुनी जाएगी, रोजगार जो है वो दिया जाएगा, डेवलपमेंट जो है वो की जाएगी।
बिल्कुल ये तो प्राइम मैनिफेस्टो है। देखिए, मुफ्त बिजली, पानी, स्वास्थ्य, शिक्षा, ये कोर फंडामेंटल्स है आम आदमी पार्टी के, जो देने ही देनी है लोगों को। और लोगों का ये जन्मसिद्ध अधिकार है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है उनका।
जी।
जब आप इनसे वंचित रखोगे तो कैसे चलेगा?
जी।
ये तो हमारे कोर फंडामेंटल है, तो मिलेंगे मिलेंगे, साथ में डेवलपमेंट भी होगी और सही मायने में डेवलपमेंट होगी, हॉलिस्टिक डेवलपमेंट होगी, जिसे आप बोलते हैं हॉलिस्टिक डेवलपमेंट। आप देखिए, समय बताएगा। अब समय बलवान है, समय और परिवर्तन जो है ना वो प्रकृति का नियम है शिल्पा।
जी।
परिवर्तन आएगा, आम आदमी पार्टी सत्ता में काबिज होगी और सही मायने में लोगों की सत्ता होगी, वो लोगों की सत्ता, और लोगों के लिए काम किए जाएंगे, लोगों के उत्थान के लिए काम किए जाएंगे। भाजपा की तरह नहीं, अपना काम बनता और भाड़ में जाए जनता। लोगों से नोट ले लो, वोट ले लो, सत्ता ले लो और लोगों को सड़कों पर डालो।
चलिए, वो तो आने वाले, आने वाले समय में ही पता चलेगा।
धन्यवाद शिल्पा।
बहुत बहुत शुक्रिया। वहीं पर जिस तरीके से मैंने कहा कि पहले बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, आप इस नजरिए को किस तरीके से लेते हैं?
समय बलवान है।
क्योंकि जिस तरीके से उन पर लाठीचार्ज किया गया, उनकी धक्का मुक्की जो है उन पर की गई और गिरफ्तारी भी की गई, और जिस तरीके से कहा गया कि डिटेन, रात भर तक डिटेन जो है वो उन्हें किया गया, तो आपका क्या नजरिया है, आप इसको किस तरीके से लेते हैं? आप अपनी राय जो है वो कमेंट सेक्शन पर जरूर रखिएगा। कैमरा पर्सन गोपाल के साथ शिल्पा शर्मा, जम्मू।
धन्यवाद।